Conman Sukesh Chandrashekhar से जुड़े 200 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग केस में ट्रायल का सामना कर रही एक्ट्रेस Jacqueline Fernandez को कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने विदेश जाने की अनुमति दे दी है। दरअसल बॉलीवुड एक्ट्रेस जैकलिन ने दुबई जाने के लिए कोर्ट में याचिका दायर की थी। ईडी की आपत्तियों के बावजूद कोर्ट ने पर्सनल लिबर्टी का हवाला देते हुए जैकलिन को दुबई जाने की इजाज़त दे दी है। सुनवाई के दौरान ईडी ने कहा कि जैकलिन ने पहले भी बहरीन में मां से मिलने की इजाज़त मांगी थी, जिसको कोर्ट ने खारिज कर दिया था। उसके बाद 16 जनवरी को दुबई जाने की इजाज़त मांगी और बिना उचित वजह बताए याचिका को वापस ले लिया था। और फिर 27 से 30 जनवरी तक दुबई में पेप्सिको के इवेंट में जाने की इजाज़त को लेकर याचिका लगाई है। ईडी ने जैकलिन की याचिका का विरोध करते हुए कहा कि उन्हें दुबई जाने की इजाज़त नहीं दी जानी चाहिए, क्योंकि वहां पर भी अपराध किया गया है, उसको लेकर जांच लंबित है। इसके अलावा जांच एजेंसी ने कहा कि जांच अभी महत्वपूर्ण मोड पर है। जैकलिन के वकील ने कहा कि कोर्ट की तरफ से जो भी शर्तें लगाई गई हैं, उसका हमने पालन किया है। जैकलिन के वकील ने कहा कि गुरुवार को ही जैकलिन ऑस्कर के लिए नॉमिनेटेड हुई हैं। अगर दुबई जाने की इजाज़त नहीं मिली तो उसका सीधा असर ऑस्कर को लेकर भी होगा। Jacqueline Fernandez के वकील ने कहा कि अगर दुबई जाने की इजाज़त नहीं मिली तो उसे पेप्सिको के बीच उनके करार पर असर पड़ेगा।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.